हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? आइए बढ़िया होंगे। Welcome back to beauty tips by Babli. Friends, आज मैं आपको बताऊंगी कि आप ग्लिसरीन को अपनी स्किन पर कैसे यूज कर सकते हैं और इससे क्या फ़ायदे होने वाले हैं। और इससे आज आप, आपको मैं एक ऐसा फेशियल बताऊंगी जो पार्लर से भी ज़्यादा अच्छा आपकी स्किन पर ग्लो लाएगा। तो ग्लिसरीन में होती है देखिए इतनी सारी प्रॉपर्टीज, ये मैंने स्क्रीनशॉट लगा दिया है, आप देख सकते हैं। तो ग्लिसरीन डार्क स्पॉट्स को भी ख़त्म करती है, स्किन को मॉइस्चराइज भी करती है। आप इसे बालों में भी यूज कर सकते हैं और झुर्री और झाइयों को ख़त्म करती है, स्किन को मॉइस्चराइज भी करती है। तो फ्रेंड्स, ग्लिसरीन आज कमाल करने वाली है आपकी स्किन पर, बहुत अच्छा ग्लो पाएंगे पहली बार के इस्तेमाल से। बिल्कुल गोरी चिट्टी आपकी स्किन हो जाएगी, सारी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी आपकी स्किन की। फ्रेंड्स, पहली बार में अगर आपकी स्किन पर आपको निखार ना मिला तो आप मेरी वीडियो कभी मत देखना और वीडियो को डिसलाइक करके कमेंट भी लिख सकते हैं आप। तो वीडियो आज बहुत अच्छी होने वाली है। तो सबसे पहले बनाना है हमको स्क्रब। स्क्रब बनाने के लिए लिया मैंने यहाँ पर बेसन, एक चम्मच एक बेसन इसमें डालनी है पीसी हुई चीनी। ये दोनों मिलकर आपकी डेड स्किन को रिमूव करेंगे, आपके दाग धब्बों ख़त्म करेंगे। आपकी डेड स्किन रिमूव होगी तो स्किन चमकदार बनेगी ऑटोमेटिकली। और इसके बाद लेनी है फिर आपको थोड़ी सी ग्लिसरीन। इसमें मैं एक चम्मच ग्लिसरीन ऐड करूँगी। ग्लिसरीन क्या करता है देखिए, स्किन को मॉइस्चराइज भी करता है, हाइड्रेट भी करता है, स्किन को फ्रेश बनाता है, स्किन के पीएच लेवल को बैलेंस करता है, डार्क स्पॉट्स है, पिगमेंटेशन है, झुर्रियाँ हैं उन्हें ख़त्म करता है, स्किन में कोलेजन के उत्पादन को बढ़ाने में हेल्प करता है, जिससे त्वचा ग्लोइंग बनती है, जवान और खूबसूरत बनती है। और ये अच्छी तरह से स्किन की सफाई भी करता है, स्किन को चमकदार बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। ग्लिसरीन स्किन को मुलायम भी बनाता है। तो इसके बाद लेना है आपको थोड़ा सा गुलाब जल, और गुलाब जल आपको इसमें डालकर जितना इसमें ये थिक पेस्ट बन जाए मिक्स कर लेना है डालकर बस। अभी हमारा एक नेचुरल सा स्क्रब बनकर तैयार होने वाला है। ये आपकी स्किन की गहराई से सफाई करेगा, आपकी स्किन के रोम छिद्रों को खोलकर अंदर से साफ करेगा, दाग धब्बों को, पिगमेंटेशन को, झुर्रियों को, कालेपन को हटाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है आज का हमारा स्क्रब। आपकी स्किन को निखारने वाला है, डेड स्किन को रिमूव करने वाला है। स्किन की अगर डेड सेल्स रिमूव होते हैं फ्रेंड्स तो स्किन ऑटोमेटिकली चमकदार दिखाई देती है, स्किन पर ग्लो दिखाई देता है। तो यहाँ पर इन सारी चीज़ों को आपने मिक्स कर लेना है, देखिए मेरे की तरह। और ये हमारा एक क्रीमी सा स्क्रब बनकर तैयार हो गया है, आप देख सकते हैं। तो ये अब हम करने वाले हैं, मैं हाथ पर करके दिखा रही हूँ आपको, इसका रिजल्ट देखिएगा। आपको इसे अपने चेहरे पर लगाना है और किस तरह से लगाना है आप मेरे हाथ पर देख सकते हैं। पहले आपको अपना चेहरा साफ करना है, अगर मेकअप किया तो उसे हटाइएगा, सनस्क्रीन लगाइए तो उसे साफ करिएगा। फिर आपको इसी स्क्रब को लगाकर उसकी मसाज करनी है। कम से कम दो तीन मिनट तक खूब अच्छे से आपको इसकी मसाज करनी है। इससे आपकी सारी गंदगी ख़त्म होगी स्किन की, सारे डेड सेल्स रिमूव होंगे, कालापन उतरेगा स्किन चमकदार बनेगी और डार्क स्पॉट्स हैं, पिगमेंटेशन है, उन्हें हटाने में ये स्क्रब बहुत काम करेगा। स्किन की निचली परत तक जाकर अंदर से स्किन को साफ करेगा और अंदर से आपके दाग धब्बों को, झाइयों को ये खींच कर बाहर लाएगा, उन्हें ख़त्म करेगा, उनका ट्रीटमेंट करेगा। तो इससे आपकी स्किन बहुत ज़्यादा हेल्दी होने वाली है, ग्लोइंग होने वाली है और गजब का निखार आने वाला है आपकी स्किन पर। तो फ्रेंड्स, आपको कम से कम दो तीन मिनट तक मसाज करने के बाद में आपको अपना चेहरा नॉर्मल पानी से धो लेना है। और आप देख सकती हैं, देखिए मेरे हाथ की स्किन कितनी साफ़ हो गई है। मैंने यहाँ पर ये स्क्रब किया है तो आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पर आपको दिखा रही हूँ कितनी चमकदार हो गई है। देखिए पहली बार के इस्तेमाल से ही आप देख सकते हैं मेरा हाथ कितना साफ़ सुथरा हो गया है। ऐसे ही आपका चेहरा हो जाएगा बिल्कुल क्लीन, साफ़ सुथरी आपके चेहरे की स्किन हो जाएगी। ये देखिए मैंने हैंड वॉश कर लिया और रिजल्ट आपके सामने है इस नेचुरल से स्क्रब का। मार्केट के स्क्रब से सौ गुना अच्छा आपको इसका रिजल्ट मिलने वाला है। तो इसके बाद फ्रेंड्स अब हमें बनाएंगे यहाँ पर फेस पैक। फेस पैक बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल लेना है और आपको उसमें डाल देना है चंदन पाउडर। जी हाँ, चंदन पाउडर हम सर्दी में भी यूज कर सकते हैं। कैसे इस्तेमाल करना है वो मैं आपको बता रही हूँ, देख सकते हैं। चंदन पाउडर में प्राकृतिक एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज होती हैं जो स्किन पर पड़े दाग धब्बों को, झाइयों को, झुर्रियों को ख़त्म करने में हेल्प करता है। स्किन की टोन को निखारने में हेल्प करता है चंदन पाउडर। स्किन को फ्रेश बनाता है, चमकदार बनाता है। इसके बाद लेना है आपको एक चम्मच मसूर की दाल का पाउडर। ये देख सकते हैं मसूर की दाल में ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज होती हैं, विटामिन्स भी होते हैं, मिनरल्स भी होते हैं, जो स्किन पर पड़े दाग धब्बों को, काले निशानों को भी हटाने में हेल्प करती है, स्किन को निखारने में हेल्प करती है। एक चुटकी डालनी है आपको इसमें हल्दी, कस्तूरी हल्दी है तो आधी चम्मच ले लीजिएगा। तो इसके बाद लेनी है आपको दही, एक चम्मच इसमें आपको दही ऐड कर देनी है। दही में लैक्टिक एसिड होता है जो स्किन को साफ करता है, स्किन पर पड़े दाग धब्बों को, झाइयों को, झुर्रियों को, एंटी एजिंग के लक्षणों को ख़त्म करता है, पिंपल्स को भी ख़त्म करता है दही। और उसके बाद आपको डालनी है इसमें फिर से ग्लिसरीन, एक चम्मच भर के इसमें ग्लिसरीन आपको ऐड कर देनी है। तो फ्रेंड्स इसके बाद इन सारी चीज़ों को आपको क्या करना है, मिक्स कर लेना है यहाँ पर थोड़ा सा गुलाब जल डालकर। बस आपको इसमें और कुछ भी नहीं ऐड करना, सारी चीज़ों को खूब अच्छी तरह से आपने मिक्स करना है। यहाँ पर गुलाब जल स्किन को ठंडक तो देगा ही, साथ ही आपके पीएच लेवल को भी बैलेंस करेगा, आपके दाग धब्बों को भी ख़त्म करेगा, झाइयों को, झुर्रियों को, सनबर्न को, पिंपल्स को, इन सबको ख़त्म करेगा और स्किन को टोन, स्किन की टोन को भी ब्राइट करने, करने में हेल्प करेगा गुलाब जल इस रेमेडी में मिलकर। तो आपको सारी चीज़ें खूब यहाँ पर अच्छी तरह से मिक्स कर लेनी है। देखिए जैसे मैं कर रही हूँ, ये भी हमारा एक नेचुरल सा फेस पैक बनकर तैयार होगा जो आपके चेहरे पर इतना कमाल का ग्लो लाएगा, इतना कमाल का निखार लाएगा। मैं इतनी श्योरिटी से इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि मैंने इसे यूज किया है, मैंने इसे इस्तेमाल किया है। तो फ्रेंड्स आप इसे मिक्स करके अपने चेहरे पर लगाइएगा और इसका रिजल्ट अभी मैं आपको अपने हाथ पर लगाकर दिखाती हूँ, देखिएगा आप। तो आपको पहले हमने किया स्क्रब, उसके बाद लगाना है आपको फेस पैक। किसी ब्रश की सहायता से लगाइए या हाथ से लगाइए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बस आपको खूब पूरे चेहरे को कवर कर लेना है, अच्छी तरह से आपको अप्लाई कर लेना है। ये जो फेस पैक है ये आपकी स्किन को साफ तो करेगा ही, साथ ही आपके दाग धब्बों को, पिंपल्स को, जितनी झुर्रियाँ हैं, झाइयाँ हैं, इन सबको ख़त्म करने में स्क्रब के साथ मिलकर ख़त्म करने में हेल्प करने वाला है, आपकी स्किन को हेल्दी बनाने वाला है। तो बहुत अच्छा आज का ये फेशियल है फ्रेंड्स, आपको इतने सारे बेनिफिट देगा ये आज का फेशियल कि आप इसे बार बार लगाएंगे। तो देखिए आपको लगाकर इसे छोड़ देना है कम से कम पंद्रह या बीस मिनट के लिए, जब तक कि सूख जाए, और उसके बाद आपको नॉर्मल पानी से अपना चेहरा धो लेना है। और इसके बाद अब दिखाऊंगी मैं आपको अपने हाथ पर रिजल्ट। आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर स्किन को साफ कर रही हूँ अपने हाथ को। इंस्टेंट ग्लो है, इंस्टेंट निखार है। पहली बार के इस्तेमाल से ही स्किन साफ सुथरी है, स्किन पर चमक है, स्किन पर निखार है। देख सकते हैं आप। इससे कहीं ज़्यादा अच्छा आपके चेहरे पर आने वाला है जब आप इसे कंटिन्यू यूज करेंगे अपने चेहरे पर। तो फ्रेंड्स बहुत अच्छी रेमेडी है। देख सकते हैं मेरे हाथ की स्किन कितनी निखर गई है, कितना ग्लो है। यहाँ पर देख सकते हैं मैंने हैंड वॉश कर लिया। तो बहुत अच्छा फेशियल है आज का। स्किन बिल्कुल ड्राई नहीं है, स्किन बहुत सॉफ्ट है, मुलायम है और कमाल का निखार है, साफ़ सुथरी स्किन है। ऐसी आपकी हो जानी है। आपको ये फेशियल हफ्ते में कम से कम चार बार करना है, इतना तो आपको करना ही पड़ेगा, तभी आपकी स्किन के सारा ट्रीटमेंट अच्छे से हो पाएगा। देख सकते हैं फ्रेंड्स, नीचे से ब्लैक स्किन है, ऊपर से वाइट स्किन है। तो ये फ़र्क है इस फेशियल का। कमाल का विजिबल चेंज पाएंगे आप इसका पहली बार के इस्तेमाल से ही। फिर आपको अपना चेहरा धोकर पोंछकर आपको लेना है थोड़ा सा एलोवेरा जेल। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आपको एलोवेरा जेल लगाना है, वरना ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसमें ग्लिसरीन हमने ऐड करी है जो स्किन को बेहद सॉफ्ट बनाता है, मुलायम बनाता है। अगर आपकी स्किन फिर भी ड्राई रहती है तो आप थोड़ा सा एलोवेरा जेल की मसाज कर सकते हैं बाद में।
अगर स्किन ड्राई नहीं है, सॉफ्ट है, तो आपको एलोवेरा जेल लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो अगर आप ये लगाते हैं तो और भी अच्छा है, आपकी स्किन हाइड्रेट रहेगी, मॉइस्चराइजर बना रहेगा, स्किन सूखी नहीं होगी और स्किन मुलायम बनी रहेगी। ये फ़र्क आपके सामने आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मेरी स्किन कितनी साफ़ सुथरी और कितना गजब का निखार है। पहली बार के इस्तेमाल से ये फ़र्क आपके सामने है। तो इस फेशियल को ज़रूर करिएगा, आपको पार्लर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ज़्यादा पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप घर पर ही अपनी स्किन का ट्रीटमेंट कर सकते हैं। और ये फ़र्क आपके सामने है, एक डल स्किन है, एक हाथ की मेरे glowing skin है, निखरी हुई स्किन है। तो बहुत अच्छी रेमेडी है। बस एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपको इसके बाद कोई साबुन या फेस वॉश नहीं लगाना है और ना ही आपको लगाने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि ये इतना अच्छे से आपकी स्किन को क्लीन कर देगा। तो फ्रेंड्स, इन सारी चीज़ों को ठीक ऐसी करिएगा जैसे मैंने बताया है। तो ऑल स्किन टाइप है। फिर आऊँगी आपके लिए अच्छी रेमेडी लेकर। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।